हेलो गाइस वेलकम टो माई यान अधर वलोग तो आज सैटरड़े और हमारे ओफिस की चुट्टी है और मैं अभी घर जा रहा हूँ और आज सैटरड़े को बहुत सारे काम है तो मैं आपको एक एक करके सारे काम दिखाऊंगा अभी सुबह के साथ बज़े हुए हैं तो मैं करने का दरा मुबस करके लिए और फिर मैं मेरे नानी के गर पहुंच गया और यह हमारे एक्टीव एवन 25 सेसे स्कुट्टी जो की बहुत गंदी हो रखी है फिर इसको लेकर हम अपने काम खतम करने निकल गए मैं और मेरा चोटा अब आई मंदीप कर दोस्त नजार आ रहे हैं और फिर हम पहुच गई होस्पिटल जो की यहां से हमें हमारी सिस्टर की रिपोर्ट्स लेनी है क्योंकि उनके दो दिन पहले यहां सारे टेस्ट हुए थे तो उसी की रिपोर्ट्ट लेने हम यहां पर आये हुए हैं हमने अपने स्कूटी पार्किंग में घड़ी कर दिये और अब हम जा रहे हैं थर्ड फ्लोर पर रिपोर्ट्स लेने के लिए कौन सा उस्पिटल बंदी पर इंद्रा गांदी उस्पिटल जो कि दो आरका में हैं और फिर हम यहां वेट कर रहे हैं हमारे रिपोर्ट्स का क्योंकि यह सरकारी उस्पिटल और नो बज़े से पहले कोई भी डिपार्ट्मेंट से ओपन नहीं होता यहां पर तो लेट्स से पोटल तीन रिपोर्ट्स हमें लेनी थी होस्पिटल से जिसमें से हमें दो मिल गई हाज और एक रिपोर्ट में पाच या छे दिन के बाद मिलेंगे तो अब हम वापिस घर जा रहे वाँ से नानी और सिस्टर को लेके नजगड जाएंगे और मैं सभी को लेके नानी सिस्टर और मंदीप को नजगड पोच चुका हूँ और मंदीप एक दूसरे क्लिनिक में गया हुआ क्योंकि हम यहां से भी रिपोर्ट्स उठानी थी कुछ है और उसके बाद फाइनल होस्पिटल में चलते हैं जहां से ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाना सिस्टर गा तो आए मिलते हैं फाइनल वाले होस्पिटल में अब हम फाइनल होस्पिटल में पहुच चुके हैं और यहां से सिस्टर का ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाना है आज से उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाएगा दो से तीन महीने का ट्रीटमेंट रह प्रगुडगाव कोच के मुझे याद आए कि मुझे सेविंग भी करवानी थी तो मैं सेविंग करवाने के लिए सेलोन पे चला गया रात के टाइम सेविंग करवा के वापीस मेरे पीजी आया तो मुझे हर रोज की तरह ये छोटा राजन मिला यहां पे और ये मेरा पीजी है ये हमारी गाड़ी खड़ी हुई है तो बाई बाई गाई सी यू